सरफराज का शतक, सौराष्ट्र अट्ठानवे पर सिमटा राजकोट। मुकेश कुमार की शानदार स्विंग गेंदबाजी से सौराष्ट्र को पहली पारी में अट्ठानवे रन पर समेटने के बाद शेष भारत ने सरफराज खान के शतक की बदौलत शनिवार को यहां ईरानी ट्रॉफी मैच के पहले दिन मजबूत शुरुआत की। स्टंप तक सरफराज 126 गेंद में 125 रन बनाकर खेल रहे थे, जिससे शेष भारत का स्कोर तीन विकेट पर 205 रन था। उपस्थिति में सरफराज ने आकर्षक स्ट्रोक्स लगाए। उन्होंने अभी तक अपनी पारी में 19 चौके और तीन छक्के जड़ दिए थे। शेष भारत का स्कोर तीन विकेट पर 18 रन हो गया था। तब सरफराज ने पारी को संभाला और सौराष्ट्र के गेंदबाजों के खिलाफ आक्रामक बल्लेबाजी की। सरफराज ने ईरानी ट्रॉफी इससे पहले मुकेश 23 रन देकर चार विकेट की स्विंग के साथ टीम ने युवा कुलदीप सेन 41 रन देकर तीन विकेट और उमरान मलिक 25 रन देकर तीन विकेट की मदद से 2019-20 रणजी ट्रॉफी चैंपियन सौराष्ट्र को 245 ओवर में महज अट्ठानवे रन पर समेट दिया। मुख्य चयनकर्ता चेतन शर्मा और उनके साथी सुनील जोशी की हनुमा विहारी 145 गेंद में नाबाद बासठ रन के साथ चौथे विकेट के लिए नाबाद एक रन की साझेदारी निभा ली है। सरफराज ने जयदेव उनादकट की गेंदों पर आकर्षक शॉट लगाए। उनादकट ने दो बाउंसर लगाए, जिसमें सरफराज ने एक छक्का और एक चौका जमाया। इस गेंदबाज को फिर बाउंड्री रोकने के लिए क्षेत्ररक्षकों को फैलाना पड़ा। बाएं हाथ के स्पिनर धर्मेंद्र जडेजा पर उन्होंने लेट कट से अपना शतक पूरा किया। शतकीय पारी के दौरान स्ट्रोक लगाते शेष भारत एकादश के सरफराज खान।